हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। क्लास 11th Chemistry में चैप्टर सेकंड चल रहा है, जिसमें आज का टॉपिक है बच्चों रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, इसकी किस प्रकार से अभिग्रहित रहे और इनकी कौन-कौन सी सीमाएं हैं, इनका निष्कर्ष क्या है, पूरा कंप्लीट चर्चा करेंगे। और एग्जाम में पक्का क्वेश्चन पूछा जाता है। और यदि आप 11th क्लास में इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना बच्चों, ताकि कोई भी वीडियो मैं प्रोवाइड करूं सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के पहले परमाणु का मॉडल किसने दिया था? जे जे थॉम्सन ने दिया था। थॉम्सन साहब ने क्या बताया था अठारह सौ अंठानवे में कि भाई जो परमाणु होता है वो गोलाकार आकृति है, धनावेश युक्त गोलाकार आकृति और बीच में इलेक्ट्रॉन धंसे रहते हैं। किस प्रकार से? जिस प्रकार से तरबूज के गूदे के बीच में दाना धंसा रहता है, यानी तरबूज का बीज जो धंसा रहता है, उसी प्रकार से धनावेशित गोलाकार परमाणु के बीच में इलेक्ट्रॉन धंसे रहते हैं। बस सिंपल है। आपने तरबूज देखा होगा, तरबूज का बीज भी देखा होगा आप, जिसे दाना बोलते हैं, सिंपल है। पूरा लाल कलर का बच्चों उसका गूदा होता है और बीच में काला कलर का दाना यानी जो बीज है वो धंसा रहता है। उसी प्रकार से जे जे थॉम्सन के अनुसार परमाणु धनावेशित वृत्ताकार या गोलाकार एक आकृति है, है ना, जो धनावेश उसके समान रूप से वितरित है और बीच-बीच में क्या है, इलेक्ट्रॉन गुथे रहते हैं। ये चीज पूर्ण रूप से मतलब स्पष्ट व्याख्या नहीं कर पा रहा था। इसी चीज को आगे बढ़ाते हुए सन 1911 में रदरफोर्ड ने अपना एक मॉडल प्रस्तुत किया। उन्होंने एक स्वर्ण पात्र लिया बच्चों, थोड़ा सा इसको मैं डायग्राम बना दूं, ये प्र-, ये अल्फा कण जा रहा है और एक लौट रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। एक स्वर्ण पात्र लिया, एकदम पतला पत्थर। स्वर्ण का ही क्यों लिया? क्योंकि इसकी अत्यंत पतली पन्नी बनाई जा सकती है। पतला पत्थर स्वर्ण पात्र लिया, लेकिन इसकी अत्यंत पतली पन्नी बनाई जा सकती है। मतलब इसका जो पत्थर है, एक भाग है, इतना पतला बनाया जा सकता है कि इसके अलावा ऐसा कोई भी धातु नहीं है कि इतना पतला बनाया जा सके, इसलिए स्वर्ण पात्र ही लिया गया और उसमें अल्फा कणों की बौछार की गई। ये आपका स्वर्ण पात्र है, क्या बच्चों? स्वर्ण पात्र है, सिंपल तरीके से, और उसमें अल्फा कणों की बौछार की गई। अब इसका प्रयोग जो है थोड़ा सा, जैसे रदरफोर्ड का अल्फा कणों का प्रकीर्णन संबंधित प्रयोग है, जो आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे, आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन फिलहाल में अभी एक सिंपल है कि अल्फा कण को एक स्लिट के माध्यम से गुजारा जाता है। अब इसमें तो डायरेक्ट हमने गुजार दिया, लेकिन इसको एग्जाम में लिखने के लिए काफी है, ठीक है, काफी है बच्चों कि एक स्लिट के माध्यम से गुजारा जाता है अल्फा कणों को, फिर जाकर के स्वर्ण पात्र बीच में रहता है, स्वर्ण पात्र पर टकरा करके चारों ओर एक हम मान लीजिए जैसे जिंक सल्फेट है उसका पतला लेप लगा देते हैं, उन तरंगों को प्राप्त करते हैं, माइक्रोस्कोप के माध्यम से उसे देखते हैं। तो एक लंबी प्रोसेस है। सिंपल तरीके से हम समझा रहे हैं कि रदरफोर्ड, रदरफोर्ड ने अपने मॉडल में क्या किया कि अल्फा कणों की बौछार की स्वर्ण पत्थर पर, यानी स्वर्ण धातु के अत्यंत पतले पत्थर पर उन्होंने अल्फा कणों की उच्च रेडियो एक्टिव पदार्थ से प्राप्त अल्फा कणों का बौछार किया, अल्फा कणों की प्रहार की। तब उन्होंने क्या देखा कि जो हमारा अल्फा कण जा रहा था उसका अधिकांश भाग सीधा निकल जाता है, स्वर्ण पत्र से सीधा निकल गया। अधिकांश अल्फा कण, अल्फा कण जैसे मान लीजिए 100 अल्फा कण हमने बौछार की तो उसमें से लगभग निन्यानवे परसेंट यानी 100 में से निन्यानवे अल्फा कण सीधे निकल जाते हैं, सीधे निकल गए। निन्यानवे परसेंट यानी 100 में से निन्यानवे अल्फा कण सीधे निकल जाते हैं। कुछ अल्फा कण अपने मार्ग से विचलित हो गए, कुछ अल्फा कण, ज्यादा नहीं, कुछ अल्फा कण विचलित हो जाते हैं। अधिकांश तो सीधे स्वर्ण पात्रों को पार कर जाते हैं। कुछ अल्फा कण अपने मार्ग से विचलित हो गए और बहुत कम अल्फा कण, लगभग दस बीस हजार में से कोई एक अल्फा कण ऐसा होता है जो टकरा करके वापस आ जाता है, बहुत कम, ठीक है। अधिकांश तो अल्फा कण सीधे निकल गए, बाहर चले गए, निन्यानवे परसेंट लगभग, और दस बीस हजार में से कोई एक ऐसा अल्फा कण है जो टकराकर वापस आ गया, और कुछ मात्रा में अल्फा कण निम्न कोण के साथ विचलित हो जाते हैं, यानी अपने मार्ग से के विचलित हो गए। देखो ये अल्फा कण था, यहाँ पे पूरा का पूरा अल्फा कण ही है, ध्यान रखिएगा। अल्फा कण गया, सीधा चला गया, कुछ अल्फा कण विचलित हो गए और बहुत कम मात्रा में, बीस हजार में कोई एक, दस पंद्रह हजार में कोई एक अल्फा कण ऐसा होगा जो कि टकरा करके वापस आ जाता है। तो इससे एक निष्कर्ष निकला कि जो अल्फा कण सीधे निकल जा रहे हैं, इसके पीछे रीजन ये है कि अधिकांश भाग खोखला था। ये निष्कर्ष निकला कि भाई हमारा अल्फा कण सीधे निकल गया, इसका मतलब ये हुआ कि परमाणु का अधिकांश भाग खोखला था, खोखला होने के कारण अल्फा कण सीधे निकल गया, क्योंकि निन्यानवे परसेंट स्वर, स्वर्ण पत्र से बिना विचलन, बिना विचलन के सीधे निकल जाते हैं, मतलब अधिकांश कण जो है वो सीधे निकल गए। तो इससे निष्कर्ष निकला कि अधिकांश भाग कैसा रहा होगा, खोखला रहा होगा, इसलिए सीधे निकल गए। अब जैसे कोई कण विचलित होता, अपने मार्ग से विचलित होता है, मतलब प्रतिकर्षित हुआ रहा होगा। विचलन होना इसका मतलब है वो प्रतिकर्षित होता है। अब प्रतिकर्षित होता है इसका मतलब ये है कि नाभिक में ऐसा कोई आवेश है जिसके कारण प्रतिकर्षित होता है। तो ये माना गया कि भाई अल्फा कण तो धनावेश युक्त होता है। इसके पहले आपने पढ़ा होगा भाई, मैंने पढ़ाया था अल्फा बीटा और गामा किरणों की खोज के बारे में। रेडियो एक्टिव पदार्थ से अल्फा बीटा गामा किरणें स्वतः निकलती हैं। अल्फा किरण जो है विद्युत सेल के ऋणात्मक भाग की ओर, ऋणात्मक प्लेट की ओर जाती है, इसलिए इसे माना गया कि धनावेश युक्त कण है। तो अल्फा कण जो है धनावेश युक्त कण है। तो यदि वो विचलित हो रहा है, मतलब कहीं ना कहीं वो धनावेश से ही प्रतिकर्षित हो रहा है, तो ये माना गया कि भाई अल्फा कण विचलित होता है, मतलब केंद्र पर धनावेशित कण है। और अल्फा कण भारी भी होता है क्योंकि हीलियम परमाणु का बना है, तो अल्फा कण भारी है, तो कहीं ना कहीं यदि भारी कण विक्षेपित हो रहा है, विचलित हो रहा है, तो नाभिक में भी भारी कण ही होगा, यानी भारी द्रव्यमान युक्त होना चाहिए। इसलिए बोला गया कि भाई बीच में जो धनावेश युक्त भाग है वो नाभिक है। नाभिक नाम रदरफोर्ड ने ही दे दिया था। भले आगे चल करके बोर का परमाणु मॉडल आप पढ़ोगे, लेकिन रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में भी बहुत कुछ सीख मिलता है। मैंने आपको इसके पिछले लेक्चर में बेसिक समझाया था कि भाई जब आप एक सीढ़ी पा जाते हो दूसरी सीढ़ी में बनाना आसान होता है, तीसरा व्यक्ति आए तीसरा भी सीढ़ी बना ले, धीरे धीरे करके वो मंजिल तैयार हो जाता है। यही चीज होता है कि पहले जे जे थॉम्सन ने कुछ चीजें बताया, इसके बाद रदरफोर्ड आ गए, इसके बाद फिर बोर का परमाणु मॉडल आएगा। तो बोर का परमाणु मॉडल अभी भी है ना, उसमें भी कुछ ना कुछ कमियां हैं, लेकिन ज्यादा मात्रा में वो बिल्कुल सक्सेसफुल था। तो ऐसे ही रदरफोर्ड ने नाभिक का नाम दे दिया था कि भैया कि कुछ कण जो विचलित हो रहे हैं, चूंकि कण ये अल्फा कण धनावेशित है, तो नाभिक वाला भी भाग जो है धनावेशित केंद्र का ही होगा, ठीक है। और धनावेशित केंद्र का है मतलब वहां पर उच्च द्रव्यमान का भाग है, इसे जिसे नाभिक नाम दे दिया गया। और बहुत जो अल्फा कण, बहुत कम अल्फा कण है, टकरा करके वापस आते, इसका मतलब है नाभिक जो है दृढ़ है, दृढ़ भाग है बच्चों, ठीक है। चलिए ये निष्कर्ष आपने समझा। तो ये डिटेल से कि रदरफोर्ड ने अपने प्रयोग में देखा कि जब स्वर्ण धातु के अत्यंत पतले पत्थर पर रेडियोएक्टिव पदार्थ से प्राप्त उच्च ऊर्जा वाले अल्फा कणों की बौछार की जाती है तो अल्फा कण का अधिकांश भाग स्वर्ण पत्र से बिना विचलन के सीधे निकल जाते हैं। कुछ अल्फा कण निम्न कोण पर विचलित हो जाते हैं और बहुत कम अल्फा कण, बीस हजार में से कोई एक अल्फा कण वापस लौट आता है। इससे निष्कर्ष भी निकाला गया कि चूंकि अधिकांश अल्फा कण अविचलित है, इसका मतलब है अधिकांश भाग खोखला और रिक्त है। कुछ अल्फा कण विचलित होते हैं तथा परमाणु के केंद्र में धनावेशित कण है। चूंकि अल्फा कण भारी द्रव्यमान युक्त है, अतः यह धनावेशित केंद्र भी भारी द्रव्यमान युक्त होना चाहिए एवं परमाणु का लगभग पूरा द्रव्यमान इसी में केंद्रित रहता है। रदरफोर्ड ने इसे नाभिक नाम दे दिया। बहुत कम अल्फा कण टकराकर वापस लौट आते हैं, इससे इंगित होता है कि नाभिक कैसा बच्चों, दृढ़ है। तो ये हो गया निष्कर्ष। भाई एग्जाम में पूछा जाता है रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, तो इतना तो लिखोगे ही, साथ में आपको निष्कर्ष लिखना ही लिखना है। इसमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया है कि रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की सीमाएं, जो तीन है बच्चों, कि रदरफोर्ड ने अपने परमाणु में परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर पाए, परमाणु के विविक्त स्पेक्ट्रम की व्याख्या ना होना, इलेक्ट्रॉनिक संरचना की व्याख्या ना होना, ये तीन सीमाएं हैं, मतलब कमियां हैं। हमेशा पूछा जाता है कमी, रदरफोर्ड की सीमाएं, और इसका डिटेल लिखने की जरूरत नहीं है, डिटेल भी लिखोगे तो लंबा चौड़ा है।
बस आपको लिखना है कि परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या न कर पाना। स्थायित्व का मतलब भाई कहाँ इलेक्ट्रॉन है, कहाँ प्रोटॉन है, किस प्रकार से इलेक्ट्रॉन रहता है, वो रहता है या नाभिक में गिर जाता है। जैसे देखो, ये सबको पता है इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों चक्कर लगाता है। अब भाई चक्कर लगाता है, उसके यदि अच्छा नहीं तो कोई यदि एनर्जी लॉस करेगा, जब उसका एनर्जी समाप्त हो जाएगा तो नाभिक में गिर जाएगा कि नहीं। भाई नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है, लगातार चक्कर लगाएगा तो एनर्जी लॉस करेगा, विकिरण उत्सर्जित करेगा, विकिरण उत्सर्जित होगा तो इलेक्ट्रॉन को गति प्राप्त, भाई इलेक्ट्रॉन गति कर रहा मतलब वो ऊर्जा निकालेगा ही निकालेगा। और एक ऐसी स्थिति आएगी कि परमाणु सिकुड़ जाएगा, इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिर जाएगा, तो इसकी व्याख्या नहीं कर पाए। इसी प्रकार से परमाणु के विविध स्पेक्ट्रम का व्याख्या न कर पाना, यानी विकिरण जो उत्सर्जित करते हुए गतिमान इलेक्ट्रॉन कक्षा में त्रिज्या बदलती रहती है तो उसका सतत स्पेक्ट्रम होगा कि रैखिक स्पेक्ट्रम होगा, इलेक्ट्रॉनिक संरचना का व्याख्या न कर पाना, ठीक, ये सारी चीजें हैं। बाकी इनको, इन्होंने अपना नाभिकीय मॉडल भी प्रस्तुत किया। ये तो परमाणु मॉडल हो गया सिंपल तरीके से। नाभिक का जो मॉडल है, नाभिक से संबंधित किस प्रकार से, तो उस पर भी हम एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। एक छोटा सा ही लेक्चर रहेगा लेकिन विधिवत रहेगा, आप लोग निश्चिंत रहें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ बच्चों, यदि नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर, मेरा पर्सनल नंबर नोट कर लो आप, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है, nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।